हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे एल्किनों का आपेक्षिक स्थायित्व यानी रिलेटिव स्टेबिलिटीज ऑफ एल्कीन्स। एल्किनों का जो स्थायित्व होता है उनकी हाइड्रोजनीकरण ऊष्मा यानी हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन से संबंधित होता है, और जो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन होता है वो एक ऊष्माक्षेपी रिएक्शन होता है यानी एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती ही रिएक्शन से ऊष्मा का निष्कासन होता है। इसको हम एक एग्जाम्पल के द्वारा भी समझेंगे। सबसे पहले ये देखिए, ये एल्कीन है जहाँ पे एच टू मॉलिक्यूल्स का एडिशंस करवाते हैं तो एक पाई बॉन्ड दो सिग्मा बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाता है और ऊष्मा का निष्कासन होता है, जिसको हम हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा कहते हैं। यदि हम परिभाषित करना चाहें हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा तो को तो हम इस तरीके से परिभाषित करेंगे। हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा ऊष्मा की वह मात्रा है जो एक मोल एल्कीन के हाइड्रोजनीकरण से मुक्त होती है। यानी कि जब हम एक मोल एल्किन का हाइड्रोजनेशन करते हैं, उनमें हाइड्रोजन का एडिशन करते हैं, तो जो ऊष्मा मुक्त हो रही है वो है हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा कहलाएगी। अब ये देखिए, यहाँ पर एक एग्जाम्पल है। यहाँ पर हाइड्रोजनेशन करना है हमें, हमें इस एल्किन का, तो उस, उसके लिए सबसे पहले एक पाई बॉन्ड और एक सिग्मा बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा, और इसके लिए टोटल ऊर्जा कितनी देनी पड़ेगी अपने को, इतनी ऊर्जा अपने को देनी पड़ रही है, यानी एक सौ चौंसठ किलो कैलोरी प्रति मोल। और जब दो हाइड्रोजन यहाँ पे ऐड हो जाएंगे तब जो हमारे पास ऊर्जा आ रही है या निकल रही है वो निकल रही है एक सौ चौरानवे किलो कैलोरी प्रति मोल। अब हम जब एक सौ चौरानवे से एक सौ चौंसठ को हम घटाते हैं तो हमारे पास तीस आता है, यानी कि उपरोक्त रिएक्शन में तीस किलो कैलोरी प्रति मोल ऊष्मा का निष्कासन होता है रिएक्शन से, जो कि हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा है। अब हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा और एल्किनों के आपेक्षिक स्थायित्व को निर्धारण करने में उपयोगी ली जा सकती है। तो हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा और एल्किन, एल्किन्स के स्थायित्व के बीच में क्या रिलेशन है, तो हम देखते हैं कि स्थायित्व हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब यदि हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा ज़्यादा है तो स्थायित्व कम होगा, और हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा कम है तो स्थायित्व क्या होगा, ज़्यादा होगा। इस तरीके से अब यहाँ पर हम एग्जाम्पल के द्वारा समझ सकते हैं। ये एक एथीन मॉलिक्यूल है और एक ये वन प्रोपीन मॉलिक्यूल है। एथीन मॉलिक्यूल के लिए, मॉलिक्यूल्स के जो के लिए जो हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा का मान है वो है बत्तीस पॉइंट आठ किलो कैलोरी प्रति मोल, और वही वन प्रोपीन मॉलिक्यूल्स के लिए जो हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा का मान है वो है तीस पॉइंट एक किलो, किलो कैलोरी प्रति मोल। तो यहाँ पर एथीन मॉलिक्यूल्स के लिए हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा का मान ज़्यादा है, अतः एथीन मॉलिक्यूल्स, एथीन मॉलिक्यूल जो वन प्रोपीन की तुलना में क्या होगा, कम स्थायी होगा या लीस्ट स्टेबल होगा। अब हम आगे बात करते हैं।
वन प्रोपीन मॉलिक्यूल एथिन की तुलना में क्यों ज़्यादा स्थायित्व है? तो उसका एक रीजन होता है हाइपर कॉन्जुगेशन, जिसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। यहाँ पर देखिए, ये जो सी डबल बॉन्ड सी है, उससे जो आ, उसकी जो अल्फ़ा पोजीशन पे कार्बन जुड़ा हुआ है उस पर कितने हाइड्रोजन है? तीन हाइड्रोजन है। इसकी वजह से टोटल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कितनी बनती है? तीन हाइड्रोजन की वजह से तो की वजह से तो तीन और एक पूर्ण स्ट्रक्चर, इसकी वजह से चार टोटल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती है। इसकी वजह से ये मोर स्टेबल होता है। एथीन की तुलना में एथीन में किसी भी तरह की कोई रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं बनती है। अब हम आगे बात करें तो जैसे जैसे एथीन में हाइड्रोजन परमाणु के स्थान पर मेथिल समूह प्रतिस्थापित होने पर हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा घटती है एवं स्थायित्व बढ़ता है। हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा एवं स्थायित्व एल्कीन की संरचना से संबंधित होते हैं एवं निम्न निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। तो एल्किल समूह की उपस्थिति, अधिक शाखित एल्किनों की हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा कम होती है, अतः अधिक प्रतिस्थापी एल्किन अधिक स्थायी होते हैं। एल्किनों में स्थायित्व का क्रम इस प्रकार से है। तो जैसे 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 C H two double bond C H two है, अगर इस कार्बन के ये दोनों हाइड्रोजन क्रमशः प्रतिस्थापित करते जाएं एल्किल समूह से और इसी तरीके से इस कार्बन के भी दोनों हाइड्रोजन एल्किल समूह से प्रतिस्थापित करते जाएं, तो इस प्रकार से बनने वाली एल्कीन के स्थायित्व जैसे जैसे हाइड्रोजनों को प्रतिस्थापित करते जाएंगे वैसे वैसे उस एल्कीन का क्या स्थायित्व बढ़ता जाएगा, जिसको हमें निम्न एग्जाम्पल के द्वारा समझ सकते हैं। यहाँ पर हमने एक हाइड्रोजन को एक सी एच थ्री समूह द्वारा प्रतिस्थापित किया या दो हाइड्रोजन को दो सी एच थ्री समूह के द्वारा प्रतिस्थापित किया और यहाँ चारों हाइड्रोजनों को चार सी एच थ्री समूह के द्वारा प्रतिस्थापित किया। और जब हम इस तरीके से प्रतिस्थापित करें तो देखते हैं कि हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा का मान लगातार घटता जा रहा है, अतः स्टेबिलिटी लगातार बढ़ती जा रही है। यानी कि C H two double bond C H two के हाइड्रोजन परमाणुओं को एल्किल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित करने पर उस संबंधित एल्किन का स्थायित्व बढ़ता जाता है, क्योंकि हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा का मान घटता जाता है। अब एल्किल समूह का अभिविन्यास, तो अभिविन्यास में देखिए आप, एल्किन के विपक्ष जो समावयवी होते हैं वह समपक्ष समावयवी से अधिक स्थायी होते हैं, क्योंकि विपक्ष समावयवी त्रिविन्यासी बाधा नहीं पाई जाती तथा वांडरवाल्स स्ट्रेन भी नहीं पाया जाता या कम पाया जाता है, या हम इसको बोल सकते हैं समपक्ष समावयवी की तुलना में बहुत कम पाया जाता है।
अब हम बात करेंगे केमिकल रिएक्शंस, एल्किन्स की केमिकल रिएक्शंस। हमें पता है C double bond C unsaturation है, यहाँ पर असंतृप्तता है, इसलिए किस प्रकार की रिएक्शन देंगे, ये योगात्मक रिएक्शन देंगे जिसमें कि पाई बॉन्ड ब्रेक होगा और सिग्मा बॉन्ड बनेगा। एल्किन की योगात्मक अभिक्रिया में एक पाई बंध एवं एक सिग्मा बंध दो सिग्मा बंधों में परिवर्तित होते हैं। एक पाई बंध तो किसका हो गया, इस रिएक्टेंट का, और ये रिएजेंट का। एक तरीके से इसका तो सिग्मा बंध टूट रहा है और इसका पाई बंध टूट रहा है, और दो क्या बन रहे हैं, दो बन रहे हैं सिग्मा बंध। और ये इस प्रकार की योगात्मक अभिक्रिया को कैसी प्रकार कैसी होती है, सामान्यतः एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, यानी कि उष्मा का निष्कासन होता है रिएक्शन में, इसलिए ये स्टेबल भी होती है। अब एल्किन योगात्मक अभिक्रिया होती है, लेकिन कैसी वाली योगात्मक अभिक्रिया होती है उसके बारे में बात करें तो ये इलेक्ट्रॉन्स नहीं योगात्मक अभिक्रिया ही होती है, यानी कि इलेक्ट्रोफाइल जो कि इलेक्ट्रॉन के प्रति रुचि रखता है, इलेक्ट्रॉन से जाकर अटैक रिएक्शन करता है, इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पे रिएक्शन करेगा, क्योंकि एल्किन जो मॉलिक्यूल होती है या एल्किन जो होता है वह पाई रिच मॉलिक्यूल्स होते हैं, उन पे पाई बॉन्ड की वजह से ऊपर और नीचे की तरफ पाई इलेक्ट्रॉन्स का बादल पाए जाते हैं, इस वजह से इलेक्ट्रॉन रिच मॉलिक्यूल्स होते हैं। तो एल्किन में पाई बॉन्ड इलेक्ट्रॉन के स्रोत है, क्योंकि पाई इलेक्ट्रॉन खुले होते हैं और परमाणु के तल के ऊपर और नीचे उपस्थित होते हैं। कार्बन परमाणुओं को पकड़े रखने में पाई इलेक्ट्रॉनों का कम योगदान होता है। और तीसरा क्या होता है, पाई इलेक्ट्रॉन जो कम मजबूती से बंधे होते हैं, इलेक्ट्रॉन स्नेही आक्रमण के लिए आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं, इसलिए यही एल्किन पाई बंद इलेक्ट्रॉन के अच्छे स्रोत हैं। ये तीन जो हमने देखे रीजन, उसकी वजह से एल्किन मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो पाई इलेक्ट्रॉन के अच्छे सोर्स होते हैं। अब हम बात करते हैं एल्किनों की क्रियाशीलता योगात्मक अभिक्रियाओं में। तो देखिए, इलेक्ट्रॉन्स नहीं योगात्मक अभिक्रियाओं में एल्किन की क्रियाशीलता इलेक्ट्रॉन की उपलब्धता पर निर्भर करती है। ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे तो इलेक्ट्रोफाइल आसानी से उनको पकड़ लेगा। तो कितना ज़्यादा एल्किन में इलेक्ट्रॉन रिच है या वो एल्किन कितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है उस पर डिपेंड करेगा रिएक्टिव उसकी अभिक्रियाशीलता पर। तो देखिए, इसलिए वे समूह जो इलेक्ट्रॉन घनत्व में वृद्धि करते हैं, यानी कि जो कि इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होते हैं, जो कि इलेक्ट्रॉन को देने का कार्य करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स नहीं योगात्मक अभिक्रियाओं को अधिक आसान और अधिक तेज कर देते हैं। एल्किन में इलेक्ट्रॉन स्नेही अभिक्रियाओं के प्रति क्रियाशीलता क्रम इस प्रकार है। यहाँ पे दो Are to group जुड़े हुए हैं, जो कि क्या होते हैं, प्लस आई इफेक्ट दिखाएंगे और इलेक्ट्रॉनों को अपने से दूर धकेलेंगे या सी डबल बॉन्ड सी पर पाई, पाई इलेक्ट्रॉनों का या इलेक्ट्रॉनों का घनत्व बढ़ाएंगे। यहाँ पे तीन एल्किल समूह है, यहाँ पे दो एल्किल समूह जुड़े हुए हैं, यहाँ पे भी दो एल्किल समूह जुड़े हुए हैं, लेकिन यहाँ पे सिमेट्री है और यहाँ एसिमेट्री है, और यहाँ पर एक और यहाँ पे केवल सिंपल एल्किन। तो आर क्या है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन प्रदान करने वाला या एल्किल समूह है, जिसको आ, हम इलेक्ट्रॉन दाता भी कह सकते हैं। क्रियाविधि के बारे में बात करते हैं। कार्बन कार्बन द्विबंध पर अभिकर्मक के योग की सामान्य क्रियाविधि निम्न दो पदों में संपन्न होती है। सबसे पहले हम बात करेंगे पद एक की। तो पद एक में क्या होगा, देखिए, जो इलेक्ट्रॉन स्नेही ए प्लस अपनी खाली कक्षक के साथ एल्किन के पाई इलेक्ट्रॉन अभ्र के पर उसके लंबवत या तल के ऊपर या नीचे की दिशा से आक्रमण करके क्या बनाएगा, पाई संकुल बनाएगा। तो सबसे पहले क्या करेगा, जो इलेक्ट्रॉन्स नहीं है एल्किन के पाई इलेक्ट्रॉन जो अभ्र है उसके साथ इंटरेक्ट करेगा और ऊपर या नीचे की दिशा में आक्रमण करके क्या बना रहा है, पाई संकुल। और उसके बाद क्या करेगा, पाई संकुल का कार्बोकेटायन में पुनर्विन्यास होता है, जिससे इलेक्ट्रॉन स्नेही एवं किसी एक द्विबंध वाले कार्बन परमाणु के मध्य क्या बनेगा, सिग्मा बंध बनेगा। तो ये देखिए रिएजेंट यानी अभिकर्मक है। यहाँ पर जो ये इलेक्ट्रोफाइल है या तो ऊपर की तरफ से या नीचे की तरफ से इससे पाई इलेक्ट्रॉन अभ्र से इंटरेक्ट करेगा और क्या बनाएगा, पाई संकुल बनाएगा। इस तरीके से इसने पाई संकुल बना लिया, ये पाई संकुल हो गया। अब यहाँ पे जो कार्बोकेटायन बनेगा उसका रीअरेंजमेंट होगा और ये जो कार्बोकेटायन पर लास्ट में जो वो न्यूक्लियोफाइल बने बचेगा वो इस पर क्या करेगा, अटैक कर देगा। यदि इलेक्ट्रॉन स्नेही के पास एक असहभाजित इलेक्ट्रॉन युग्म हो तो तीन सदस्यीय चक्रीय कैटायन बनता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन स्नेही कार्बन कार्बन द्विबंध के दोनों कार्बन परमाणुओं के साथ दो सिग्मा बंध बनाता है और स्वयं धनावेशित रहता है। इसे हम क्या बोलेंगे, चक्रीय धनायन कहते हैं। और इसमें कुछ हद तक कार्बोकेटायन के गुण विद्यमान रहते हैं। अब पद सेकंड क्या है, इस पद में जो मध्यवर्ती कार्बोकेटायन या जो या चक्रीय कार्बोकेटायन है नाभिक स्नेह से जुड़कर योगात्मक उत्पाद बनाते हैं। इस तरीके से जो न्यूक्लियोफाइल है लास्ट में अटैक करेगा और क्या बनेगा, योगात्मक उत्पाद बन जाएगा। जो हमने प्रथम पद की बात की वो क्या होता है, धीमा होता है, और धीमा होने से क्या होता है, वेग निर्धारक होता है। जैसा कि इन अभिक्रियाओं के वेग निर्धारक पद में कार्बन कार्बन द्विबंध पर इलेक्ट्रॉन स्नेही का योग होता है, अतः ये अभिक्रियाएं इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रियाएं कहलाती है।
अब हम बात करते हैं समपक्ष और विपक्ष योग। एल्किन का अणु क्या होता है? एक समतलीय अणु होता है। अतः अभिकर्मक का कार्बन कार्बन द्विबंध पर योग दो प्रकार से संभव होता है। एक तो है समपक्ष योग और एक होता है विपक्ष योग। सबसे पहले हम बात करते हैं समपक्ष योग की, यानी सिन एडिशन। यदि अभिकर्मक के इलेक्ट्रॉन स्नेही एवं नाभिक स्नेही भागों का योग कार्बन कार्बन के एक ही ओर यानी कि सेम फेस से होता है तो इसको हम सन तो इसको समपक्ष उत्पाद या सिन प्रोडक्ट हमें प्राप्त होता है। देखिए, अगर हम टू डी स्ट्रक्चर में माने कि एक एक तो ये फेस है और एक ये फेस है, तो यदि सेम फेस पर दोनों इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल का एडिशन हो जाता है तो हम इसको क्या बोलेंगे? समपक्ष उत्पाद या सिन प्रोडक्ट। ये प्रोडक्ट कौन सा हो गया? सिन प्रोडक्ट हो गया, क्योंकि इसमें इसमें इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल का एडिशन दोनों का सेम तरफ हो गया है। तो ये कौन सा प्रोडक्ट हो गया? ये हो गया सिन प्रोडक्ट। और अगर हम बात करें विपक्ष योग की, तो विपक्ष योग में जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा। अगर इलेक्ट्रोफाइल ऊपर से अटैक करेगा तो न्यूक्लियोफाइल किधर से अटैक कर रहा है? नीचे से अटैक कर रहा है। तो इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल दोनों विपरीत फेस पे होंगे, एक दूसरे के अपोजिट फेस पे होंगे। तो इसे हमको क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे सिन सॉरी एंटी एडिशन या एंटी प्रोडक्ट। तो इस तरीके से आज हमने क्या क्या बात कर ली। सबसे पहले हमने बात करी स्टेबिलिटी ऑफ एल्किन्स, जिसका हमने देखा कि जो स्टेबिलिटी होती है वो किसके आधार पर समझाई जाती है, वो हाइड्रोजनेशन की उष्मा के आधार पे या हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन के आधार पे समझाई जाती है। और एल्किन की स्थायित्व और हाइड्रोजन की हाइड्रोजनेशन की उष्मा के बीच में क्या संबंध है, जित उसके बीच में जो ये संबंध होता है कि अगर हाइड्रोजनीकरण की उष्मा ज़्यादा होती है तो स्थायित्व कम होता है और हाइड्रोजनीकरण की उष्मा कम है तो स्थायित्व ज़्यादा होता है। और जैसे जैसे एल्किन के हाइड्रोजनों को मैं एल, एल्किल समूह के द्वारा प्रतिस्थापित करते जाते हैं तो उनका क्या रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बढ़ती जाती है हाइपर कंजुगेशन की वजह से, और इस वजह से हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा का मान कम होता जाता है और स्थायित्व क्या है बढ़ता जाता है। तो हमने लास्ट में स्थायित्व का क्रम भी देखा कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रतिस्थापी जुड़े हुए थे एल्किन से, वो सबसे ज़्यादा मोर स्टेबल था, और जो एल्की जो एथिन होता है उसमें कोई सा भी प्रतिस्थापी नहीं जुड़ा था तो वह लीस्ट स्टेबल होता है। उसके बाद हमने बात करी रासायनिक अभिक्रियाओं की, तो हमने देखा सबसे पहले जो मोस्ट कॉमन रिएक्शन होती है या करेक्टरिस्टिक रिएक्शंस होती है एल्किन की, वो होती है इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रियाएं, क्योंकि इनके पाई इलेक्ट्रॉन्स का अभ्र पाया जाता है ऊपर और नीचे, इस वजह से ये इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रिया देते हैं और इस दो पदों में संपन्न होती है। पहले तो इलेक्ट्रॉन स्नेही आक्रमण करता है और सेकंड पद में जो बचा हुआ न्यूक्लियोफाइल है वो आक्रमण करता है। इस तरीके से आज हम और उसके बाद हमने समपक्ष योग और विपक्ष योग को देखा। समपक्ष योग में इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल दोनों एक एक फेस की तरफ से जुड़ते हैं और विपक्ष योग में अपोजिट फेस की तरफ जुड़ते हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।